Hello and welcome friends, आज की ये वीडियो टैली प्राइम को लेकर के है। और टैली प्राइम के अंदर Payroll voucher में जब हम एंट्री करते हैं, यानी Payroll voucher में तो हम सैलरी देने की ही एंट्री करते हैं, और Payroll voucher में जब हम इस तरह की कोई भी एंट्री करेंगे तो उसमें हम टीडीएस, अगर सैलरी एक हद से ज्यादा हो जाती है तो उस सैलरी पर टीडीएस भी डिडक्ट होता है। तो वो टीडीएस कैसे लगाएंगे उसमें, उसी सैलरी के अंदर, उसको आज देखने वाले हैं। तो इस वीडियो को ध्यान से देखिए और 100% गारंटी है कि कैसे क्या बनेगा, पे हेड्स कैसे बनेंगे, कैसे हम डिसाइड करेंगे चीजों को, वो सारी चीजें 100% आपको होने वाली है क्लियर। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले टैली प्राइम को ओपन करना है, तो यहाँ पे टैली प्राइम का एडिट लॉग वर्जन है मेरे पास, मैं इसे ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर कुछ इस तरीके से ये आएगा। अब हमें क्या करना है, यहाँ से एजुकेशनल मोड में इसे कंटिन्यू करते हैं हम। और इसके बाद क्या करना है, जैसे ही एजुकेशनल मोड में कंटिन्यू होगा तो यहाँ पर बहुत सारी कंपनियां पहले से बनी हुई हैं, तो हम किसी एक कंपनी में काम नहीं करेंगे, हम न्यू कंपनी बना करके उसमें ये काम करेंगे। तो यहाँ पर हम क्रिएट कंपनी पर क्लिक कर देते हैं और एक कंपनी बना लेते हैं पेरोल के नाम से। तो यहाँ पे हम पेरोल के नाम से ही कंपनी बना रहे हैं, ठीक है। आप किसी भी नाम से आपकी कंपनी हो सकती है, जिस भी नाम से आपकी कंपनी हो उसी में आपको ये एंट्री करनी है, ठीक है। मैं फिलहाल नई कंपनी बना करके एंट्री कर रहा हूं। अब यहाँ पर स्टेट डालना कंपलसरी होता है, तो ये स्टेट आप जरूर डाल लीजिएगा। और यहाँ पे पिन कोड वगैरह आता है और आप देख सकते हैं यहाँ पर फाइनेंशियल ईयर तो हमेशा 1 अप्रैल से ही शुरू होता है, ईयर चाहे जो भी हो, ठीक है। तो हमारा 2024 है, लेकिन काम भी हमारा 1 अप्रैल से ही शुरू हो रहा है। तो यहाँ पे बुक्स बिगिनिंग फ्रॉम ये डेट हमने 1 अप्रैल 2024 रखा है, ठीक है। अब क्या करना है, यहाँ पर एंटर कर देना है और एंटर करने के बाद क्या करेंगे, यहाँ पर पेरोल को चालू करेंगे। तो ये देखिए मेंटेन पेरोल, यहाँ पे ये नो है, इसको हम यस करेंगे। यहाँ से जाके डबल क्लिक करेंगे तो ये यस हो जाएगा। और फिर आएगा यहाँ पे नीचे इनेबल पेरोल स्टेटरी, तो इसको भी यस कर लीजिएगा, कंट्रोल ए कर दीजिएगा। और कंट्रोल ए करेंगे तो अब यहाँ क्रिएट पे हम आते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पे पेरोल आपको मिलेगा चालू, पेरोल मास्टर आपको दिखाई पड़ रहा होगा। सबसे पहले हम क्या करेंगे, एम्प्लॉय का ग्रुप बनाएंगे। तो ये आ गए, ग्रुप बना लेते हैं। पहला ग्रुप हम बनाएंगे मैनेजमेंट का, MANAGEMENT, management हो गया। एंटर करेंगे, एंटर करेंगे और एंटर करके इसको एक्सेप्ट कराएंगे। इसे प्राइमरी के ही अंदर हम डाल देते हैं, फिलहाल इसमें सैलरी डिफाइन नहीं कर रहा हूं। और दूसरा ग्रुप बना लेते हैं सेल्स का, ठीक है। तो ये दूसरा सेल्स का ग्रुप है, इसे हम मैनेजमेंट की अंडर में डालेंगे। तो ये मैनेजमेंट के अंदर में डाल दिया और इसको एंटर करके एक्सेप्ट करा लिया। तो ये दो ग्रुप हमने बनाए हैं, ठीक है। एम्प्लॉय के दो ग्रुप बनाए हैं। अब हमें एम्प्लॉय का क्रिएशन करना है, तो आ गए एम्प्लॉय का क्रिएशन करने। यहाँ पे एम्प्लॉय का नाम है अमन, ठीक है। और यहाँ पर आप आएंगे तो यहाँ पर अंडर में जब हम आते हैं तो यहाँ पे सिर्फ प्राइमरी ही आपको नजर आता है, लेकिन ये जो प्राइमरी है इसके लिए हमने दो ग्रुप भी बनाए थे, याद है। तो एक बार बैक स्पेस की आपको नहीं, जो स्पेस बटन होता है उसको आपको प्रेस करना है और प्रेस करके यहां पे मान लीजिए ये मैनेजमेंट के हैं तो यहां पे मैनेजमेंट डाल दिया हमने और 1 अप्रैल से इनकी ज्वाइनिंग हुई है। अब यहां पर सैलरी की डिटेल को डिफाइन करना है तो आप डिफाइन कर सकते हैं, यस कर दीजिएगा, वाई प्रेस करके एंटर कर दीजिएगा। पहला जो डिटेल होगा उसमें हम क्रिएट पे जाके एंटर करेंगे, यहां पर ये फॉर्म खुलेगा। यहां पर सबसे पहले हम बनाएंगे Basic Salary. क्या बनाएंगे? Basic salary. तो ये हो गया Basic Salary, कुछ इस तरीके से देख सकते हैं। एंटर करेंगे, एंटर करेंगे और यहां पर जैसे ही आते हैं तो ये हो जाएगा आपका क्या, अर्निंग फॉर एम्प्लॉइज। ठीक है, ये अर्निंग ही होती है, Basic Salary तो आपको प्राप्त होती है तो ये आपकी अर्निंग ही है। ठीक है, ज्यादातर मामलों में ये फिक्स्ड रहता है। अगर हम बात करें दिहाड़ी मजदूर की तो उस कंडीशन में ये फिक्स नहीं रहता है, उस कंडीशन में ये वेरिएबल हो सकता है, लेकिन हमें जरूरत है फिक्स्ड की तो हम यहाँ फिलहाल फिक्स्ड रख देते हैं। अगर आपको वेरिएबल की जरूरत है तो आप वेरिएबल भी रख सकते हैं। यहाँ पे फिलहाल फिक्स्ड करके आगे बढ़ेंगे। डायरेक्ट और इनडायरेक्ट एक्सपेंस में कई बार कंफ्यूजन हो जाता है, तो ये इनडायरेक्ट एक्सपेंस ही होगा। ठीक है, एंटर करेंगे, एंटर करेंगे, एंटर करेंगे और यहाँ पे यूज कैलकुलेशन ऑफ ग्रेजुएटी, तो ग्रेजुएटी कैलकुलेट हम करेंगे। इनकम टैक्स की डिटेल को हम सेट नहीं कर रहे हैं और यहाँ पर जैसे ही आते हैं तो ये सैलरी मिलेगी ऑन अटेंडेंस के हिसाब से। अगर एब्सेंट होते हैं तो ये सैलरी कट जाएगी। लीव विदाउट पे, तो यहाँ पे हम बना लेते हैं अल्ट सी करके लीव, लीव LEAVE, leave बना लिया हमने। एंटर करेंगे, एंटर करेंगे और प्राइमरी ग्रुप में रख देंगे इसको। और ये सैलरी मंथली कैलकुलेट होगी, ना तो डेज वाइज कैलकुलेट होगी, ना ही फॉर्टनाइट्स वाइज कैलकुलेट होगी, ना ही वीक वाइज कैलकुलेट होगी, ये होगी मंथ वाइज। तो ये मंथ कर दिया और यहां पर हम जो है कैलेंडर पीरियड रख देते हैं और यहां पर जैसे ही आएंगे तो नॉर्मल राउंडिंग रख के इसको एंटर करके एक्सेप्ट कराना है। अब मान लीजिए अमन की जो Basic Salary है वो है 25,000, ठीक है, तो ये आ गया 25,000। अब तो ये Basic Salary हुई, और भी चीजें हैं ना, तो और भी चीजों की डिटेल हमें बनानी होगी। ठीक है, और भी चीजों की डिटेल हमें बनानी होगी, तो कैसे बनाएंगे, तो यहाँ क्रिएट पे जाएंगे, एंटर कर देंगे। अब मान लीजिए यहाँ पे हम बना रहे हैं TA, तो ये लिखा TA, enter करेंगे, एंटर करेंगे, ये भी अर्निंग ही होता है और ये भी फिक्स्ड रहेगा। और यहां पर आएंगे तो ये भी इनडायरेक्ट एक्सपेंस ही रहेगा, जाहिर सी बात है। और यहां पर जैसे ही आते हैं ना, तो यहां पे इस बार क्या करेंगे, कंप्यूटेड वैल्यू देंगे। ठीक है, और यहां पर नॉर्मल राउंडिंग करके आगे बढ़ेंगे और यहां पर ऑन स्पेसिफाइड फॉर्मूला, देखिए यहां पे चार ऑप्शन आपको दिखेंगे, on current deduction total, on current earning total, on current sub total और ऑन स्पेसिफाइड फॉर्मूला। तो यहां पे ऑन स्पेसिफाइड फॉर्मूला लगाइएगा और यहां पे Basic Salary लगाइएगा। ठीक है, और यहां पर अगर Basic Salary 20,000 तक है या 15,000 कर देते हैं या 10,000 कर देते हैं, यहाँ पे 10,000 किया हमने तो 10,000 तक है, तो ऐसी कंडीशन में केवल 5% ही क्या डिडक्ट होगा, ऐसे में यहां पर 2% का जो है TA मिलेगा। और अगर 10,000 से ऊपर है और 25,000 तक है, देखिए कहां तक बात कर रहा हूं, 25,000, तो ऐसे में 2.5% का क्या मिलेगा, TA मिलेगा आपको, ठीक है। और 25,000 से चाहे जितना ऊपर हो 3% का TA आपको मिलेगा, ठीक है। कुछ इस तरीके से आपको इसे कर देना है, ठीक है। फिर इसे एक्सेप्ट करा लेना है। फिर अब अगला पे हेड बनाना है, तो यहां पे क्रिएट पे जाके पे हेड बनाएंगे अगला। तो इस बार डीए, डीए यानी डियरनेस अलाउंस होता है, एंटर करेंगे, एंटर करेंगे, ये भी अर्निंग ही होगा और ये क्या रहेगा, फिक्स्ड ही रहेगा, और ये भी क्या रहेगा, इनडायरेक्ट एक्सपेंस ही रहेगा। तो ये इनडायरेक्ट एक्सपेंस कर दिया। और यहां पर आकर के ऑन अटेंडेंस, यहां पे ऑन अटेंडेंस की जरूरत नहीं, यहां पे ऑन कंप्यूटेड वैल्यू करेंगे और यहां पे नॉर्मल राउंडिंग करते हुए आगे आएंगे और यहां पे ऑन स्पेसिफाइड फॉर्मूला यहां पे बोलेंगे हम। ये Basic Salary है हमारी और यहां पे Basic Salary के बेस पर ही हम और सारी चीजों को करेंगे, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। तो यहां पे 10,000 तक अगर सैलरी है तो यहां पर क्या मिलेगा, परसेंटेज दे सकते हैं या वैल्यू भी दे सकते हैं। तो चलिए इस बार वैल्यू ही दे देते हैं। तो वैल्यू दे दिया हमने, तो यहां पर 1000 रुपए डियरनेस अलाउंस मिलेगा। और यहां से लेकर यानी 10,000 से लेकर 25,000 तक सैलरी है तो यहां पे क्या मिलेगा, यहां पे 1500 तक डियरनेस अलाउंस मिलेगा, यहां 1500 कर दिया हमने। और फिर 25,000 से चाहे जितना ऊपर हो, यहां पर वैल्यू में, यहां वैल्यू ही करेंगे तो यहां पे 2000 तक डियरनेस अलाउंस मिलेगा। तो ये हमने दे दिया और फिर एंटर करके इसे भी एक्सेप्ट करा लिया। इसके बाद क्या करना है, पीएफ देना है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। पीएफ का मतलब होता है प्रोविडेंट फंड। और कई बार कंफ्यूजन में इसे हम ड्यूटीज एंड टैक्सेस के अंडर में डाल देते हैं, लेकिन ये बात याद रखिएगा कि पीएफ कटेगा तो ये वापस भी मिलेगा, ठीक है। लेकिन टीडीएस की कहानी ये है कि टीडीएस में जरूरी नहीं है कि वो वापस मिलेगा ही मिलेगा, तो आप उसे ड्यूटीज एंड टैक्सेस के कैटेगरी में डालें। लेकिन यहां पर पीएफ को हम किस में डालेंगे, तो पीएफ को हम डालेंगे यहां पर देखिए डिडक्शन फ्रॉम एम्प्लॉइज है, एम्प्लॉइज स्टेट्यूटरी डिडक्शन है, ठीक है। तो यहां पर ये स्टेट्यूटरी डिडक्शन है और ये स्टेट्यूटरी कंट्रीब्यूशन है, ठीक है। तो यहां पर ये पीएफ अकाउंट नंबर, इसको डालेंगे हम किस में, एम्प्लॉय स्टेट्यूटरी कंट्रीब्यूशन में डालेंगे, ठीक है। और यहां पर पीएफ अकाउंट नंबर और वगैरह वगैरह ये सब चीजें आएंगी। और ये क्या रहेगा आपका, यहां पे देख सकते हैं ये एक तरह का इनडायरेक्ट एक्सपेंस रहेगा आपका, ठीक है। ये ध्यान दीजिएगा, ये क्या रहेगा, इनडायरेक्ट एक्सपेंस, क्योंकि आपका पैसा कटेगा तो ये इनडायरेक्ट एक्सपेंस की कैटेगरी में इसे डाल देंगे। और नेट सैलरी अफेक्टेड यस कर देंगे, पीएफ ही है ये। और यहां पर आते हैं तो नॉर्मल राउंडिंग करेंगे और यहां पर आकर के ऑन स्पेसिफाइड फॉर्मूला यानी Basic Salary के तहत अब हमारा पीएफ कटेगा। अगर 10,000 तक है सैलरी तो पीएफ कितना कटेगा, तो इस बार परसेंट में तो 5% पीएफ कटेगा, ठीक है। 10,000 से लेकर 25,000 तक है यहां पर देखिएगा 10,000 से लेके 25,000 तक है तो यहां 10% कटेगा और 25,000 से चाहे जितना ऊपर है 15% यहाँ पे कटेगा। तो ये हमने दे दिया और इसको एक्सेप्ट करा लिया। तो देखिए पीएफ भी हो गया हमारा। अब बचा है टीडीएस, जिसकी की हम बात कर रहे थे, ठीक है। तो टीडीएस कैसे, तो टीडीएस का मतलब होता है टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स, ठीक है। यहां से क्रिएट पे चलते हैं नेविगेशन की का प्रयोग करके, क्रिएट पे आए और यहां पे लिख देते हैं टीडीएस। टीडीएस यानी टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स। ये कोई अर्निंग नहीं होती है, ये डिडक्शन ही होता है आपका, ठीक है। तो ये डिडक्शन फ्रॉम एम्प्लॉइज करेंगे यहाँ पे और इसको डालेंगे ड्यूटीज एंड टैक्सेस के कैटेगरी में। तो ये ड्यूटीज एंड टैक्सेस हो गया और यहां पर आएंगे तो यहां पर अब क्या करेंगे, ऑन कंप्यूटेड वैल्यू और यहां नॉर्मल राउंडिंग करके आगे बढ़ेंगे और जैसे ही आगे बढ़ते हैं तो ये आएगा ऑन स्पेसिफाइड फॉर्मूला के तहत, ठीक है। Basic पे अगर 10,000 तक है, ध्यान दीजिएगा, अगर Basic पे 10,000 तक है तो यहां पे टीडीएस का परसेंटेज रहेगा 0, ठीक है, 0 किया है मैंने। और 10,000 से लेकर, मतलब 10,000 तक है और 10,000 से ऊपर और 15,000 तक है तो ऐसे में यहां पे परसेंटेज क्या रहेगा, तो यहां पे रहेगा 5%, ठीक है। और 15,000 से ऊपर और 50,000 तक है, ध्यान दीजिएगा 50,000 तक है, यहां पे 50,000 किया है तो परसेंटेज रहेगा कितना, 10%। और 50,000 से जितना ऊपर है तो यहां पे रहेगा 20%, ठीक है। तो ये 20% कर दिया है और यहां पे इसको एक्सेप्ट करा लिया है। अब ये एक व्यक्ति यानी अमन जो कि मैनेजमेंट से बिलोंग करते हैं, इनकी पूरी सैलरी की डिटेल है ये, ठीक है। अब यहां पे एंटर करके इनका एम्प्लॉय नंबर डाल देंगे। तो मान लीजिए ये एम्प्लॉय नंबर है, डेजिग्नेशन ये मैनेजमेंट के ही आदमी है तो डेजिग्नेशन में मैनेजमेंट ही डाल देंगे। तो ये हो गया मैनेजमेंट, एंटर करेंगे और फंक्शन इनका मैनेजर का मान लीजिए होगा तो यहाँ पे मैनेजर कर देते हैं, ये मैनेजर हो गया, एंटर करेंगे। लोकेशन इनकी देवरिया है तो DEORIA Deoria दे दिया हमने, आपका जो भी लोकेशन बनता हो वो दे दीजिएगा। ये मेल है तो यहाँ मेल कर दिया, डेट ऑफ बर्थ वगैरह डाल दीजिएगा और यहाँ पर आपको बैंक का डिटेल भी डालना है। इसके अलावा income tax, PF account number वगैरह सब कुछ डालते हुए इसको एक्सेप्ट करा लीजिएगा। मैंने फिलहाल इन सब चीजों को स्किप किया है, आपको डालना है। और ये जब एक्सेप्ट हो जाएगा तो ये हमारा तैयार हो गया सैलरी का डिटेल, ठीक है। अब यहां से बाहर आइए, we button press कीजिए और सीधा कहां चलना है, अदर वाउचर, क्योंकि यहां पर हमें पेरोल नहीं नजर आ रहा है तो यहां पे F10 press करके अदर वाउचर में आइएगा। तो अब यहां पर देखिए पेरोल आ रहा है क्या, तो Payroll voucher में आपको पहले नजर आ रहा है अटेंडेंस, तो पहले हमें अटेंडेंस ही बनाना है। अटेंडेंस पे आएंगे और अमन का अटेंडेंस हमें करना है। तो मान लीजिए कि ये 5 दिन एब्सेंट हो गए, तो एब्सेंट हो गए तो पैसा कट जाएगा, तो ये एब्सेंट हो गए। अब क्या करेंगे, अब हमें अमन की सैलरी देनी है, तो यहाँ अमन लगाएंगे, ये जो लेजर है ये लगाएंगे अमन वाला, ये जो हमने बनाया है, ठीक है। लेकिन उससे भी पहले हमें अदर वाउचर में जाना होगा, ठीक है। पहले इसको एक्सेप्ट कराएंगे उसके बाद, तो पहले तो इसको एक्सेप्ट करा लेते हैं यहाँ पे एंटर एंटर करके, चूंकि और कुछ तो है नहीं, ऐसा तो है नहीं कि इन्होंने ओवर टाइम किया, अगर ओवर टाइम किया होता तो ओवर टाइम का अलग से हम बना लेते। एंटर करके इसको एक्सेप्ट करा लिया। जब एक्सेप्ट करा लेंगे तो यहां पे F10 press करके और कहां आना है, Payroll voucher में आना है। तो ये आ गए Payroll voucher में, एंटर करेंगे। जैसे ही यहाँ कैश करेंगे तो कैश हमारे पास है नहीं, ये तो एक दिक्कत है, लेकिन चलिए इसको अवॉइड करते हैं। कैश नहीं है, बाद में इसको देखेंगे, नेगेटिव कैश आ सकता है, बस यही दिक्कत आपके साथ हो सकती है, बाकी पेरोल आप सीख जाएंगे पक्का, ठीक है। अब देखिए यहां पर हम क्या करेंगे, यहां पर हम ऑटोफिल का एक ऑप्शन आएगा। देखिए ये ऑटोफिल आ रहा है और इसके नीचे दो लाइन बनी हुई है। दो लाइन बने होने का मतलब ये है कि ये F वाला बटन आपको कंट्रोल के साथ दबाना है, या तो यहां पे क्लिक कर दीजिए या तो यही बटन कंट्रोल के साथ दबा लीजिए। तो हम यहां क्लिक ही कर देते हैं। तो क्लिक करेंगे तो ये इस तरीके का एक डायलॉग बॉक्स ओपन होगा। आप करना क्या है, पेरोल ऑटोफिल पे क्लिक करना है और ये सैलरी है, ध्यान दीजिएगा ये क्या है, सैलरी है। तो सैलरी, अच्छा यहां पर ये एजुकेशनल मोड यूज कर रहा हूं, तो एजुकेशनल मोड में 30 तारीख वाला डेट सपोर्ट नहीं करेगा, तो यहां पे कर देते हैं 1/5/2024, ये कर दिया हमने और एंटर करेंगे। और ये अमन की सैलरी है तो यहां पे अमन कर देते हैं, एम्प्लॉय नेम के हिसाब से आएगा और ये कैश में जा रही है सैलरी। तो देखिए कुल मिलाकर इनकी सैलरी कितनी बन रही है आप देख सकते हैं, यहां पर डिटेल देख सकते हैं कि कुल मिलाकर सैलरी कितनी बन रही है, 22,593 रुपए, 22,593 रुपए, ठीक है। तो आपने देखा कि ये कितनी आसानी के साथ कैलकुलेट हो जा रहा है। आप एंटर करेंगे, एंटर करेंगे, एक्सेप्ट करा लेंगे। लेकिन मान लीजिए कि किसी और भी व्यक्ति की सैलरी कैलकुलेट करनी हुई तो क्या करेंगे, तो यहां पर क्रिएट पे जाएंगे। अब देखिए क्रिएट पे यहां से ना जाकर के, अब जैसे मान लीजिए यहीं पे क्रिएट पे जाएंगे तो यहां तो पेरोल में हम आ चुके हैं, तो यहां पे क्रिएट पे जाने का कोई फायदा ही नहीं है। तो यहां से पहले बाहर आइए इसके बटन प्रेस करके, और फिर कहां चलिए, क्रिएट पे चलिए और एक अदर एम्प्लॉय बना लीजिए। यहां पे नीचे आइएगा तो ये एम्प्लॉय का ग्रुप है और यहाँ एम्प्लॉय क्रिएशन है, तो यहां पे एम्प्लॉय क्रिएट कर लीजिए आप, ठीक है। जैसे मान लीजिए यहां पर इस बार एम्प्लॉय क्रिएट करते हैं रामू, ये लिख दिया, एंटर किया, और इसका ग्रुप क्या रहेगा, तो यहां पे ग्रुप इनका रहेगा सेल्स का, तो ये सेल्स कर दिया। और इनकी सैलरी की डिटेल को यहां से डिफाइन करना होगा, तो इनकी Basic Salary कितनी है, तो इनकी Basic Salary मान लीजिए 15,000 रुपए है, तो ये 15,000 दे दिया हमने। फिर इनका TA उसी के हिसाब से कटेगा जो हमने लगा दिया था फॉर्मूला परसेंटेज वाला और वैल्यू वाला। पीएफ भी उसी के हिसाब से कटेगा, TA भी उसी के हिसाब से मिलेगा, डीए भी उसी के हिसाब से मिलेगा। एक पे हेड और बना देते हैं, क्रिएट पे जाएंगे, HRA बना देते हैं। HRA वहां पर हमने HRA नहीं दिया था, लेकिन यहाँ पे HRA हम देंगे, तो HRA इनको मिलेगा, तो जाहिर सी बात है अर्निंग फॉर एम्प्लॉइज होगा, और ये भी फिक्स्ड रहेगा और ये भी इनडायरेक्ट एक्सपेंस ही है, ठीक है।
कंपनी के लिए तो ये इनडायरेक्ट एक्सपेंस ही है, तो एंटर करेंगे, एंटर करेंगे और यहाँ पे ये आप चाहे तो यस कर सकते हैं इसको भी, और यहाँ से मैंने इसको नो किया है, सेट इनकम टैक्स वाले को नो किया है, और यहाँ पर जो है HRA computed value रहेगा, ठीक है। तो कंप्यूटेड वैल्यू पर आएंगे, नॉर्मल राउंडिंग करके यहाँ पर आएंगे, और HRA भी क्या होगा, करंट अर्निंग ही होता है ये, तो Basic Salary के आधार पर HRA calculate होगा। अगर सैलरी 10,000 तक है तो HRA नील रहेगा आपका, यानी 0% रहेगा। 10,000 से लेके 25,000 तक है, ठीक है, तो ऐसे में HRA मिलेगा 3%, ठीक है, Basic Salary का 3%, और 25,000 से चाहे जितना ऊपर है तो 5% मिलेगा। तो ये एक अलग से हमने दे दिया है, यानी HRA भी इसमें मेंशन किया है हमने। बाकी यहाँ पर एम्प्लॉय का नंबर आ जाएगा, डेजिग्नेशन वगैरह आ जाएगा, तो जो भी है सब भर करके आगे बढ़िएगा, आगे बढ़ के इसको एक्सेप्ट करा लीजिएगा। लास्ट तक एंटर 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 करते जाना है तो ये एक्सेप्ट हो जाएगा। जब एक्सेप्ट हो जाए तो बाहर आ जाइए। बाहर आ गए, we button press कर लीजिए और सीधा कहाँ आ जाइए, पेरोल वाले वाउचर में, यानी अदर वाउचर में जाकर के Payroll voucher में अटेंडेंस पे आना है, अटेंडेंस पे, ठीक है। और इस बार हम रामू के अटेंडेंस की बात कर रहे हैं और इन्होंने लीव लिया है तो बिल्कुल लिया है। इन्होंने कितना दिन लीव लिया है, 20 दिन का लीव ले लिया है। 20 दिन इसलिए लिख रहा हूं ताकि आपको समझ में आएगा, ठीक है। अब ये 20 दिन की लीव की बात हुई तो यहाँ पे इसको एक्सेप्ट करा लीजिए, और जैसे ही एक्सेप्ट करा लेंगे तो फिर कहाँ चलना है, चलना है अदर वाउचर में, यानी अब चलना है पेरोल में। कंट्रोल F4 भी प्रेस कर सकते हैं आप, और कैश में सैलरी प्रोवाइड करनी है, ठीक है। अब किसको करनी है, तो इस बार रामू को करनी है, तो ये रामू आ गया यहाँ पे। बाकी की चीजें ऑटो फिल होंगी, यानी जब भी यहाँ पर आएंगे तो ये ऑटो फिल करना है आपको, ऑटो फिल पे क्लिक करना है। ऑटो फिल पे क्लिक करते ही ऐसे आएंगे और फिर यहाँ पे सैलरी आएगी, और सैलरी जो है 1/5 से 31/5 के बीच की होगी। और इस बार जो है हम रामू की सैलरी की बात कर रहे हैं और एम्प्लॉय नेम के हिसाब से आएगा, कैश में सैलरी आएगी। तो ये देख सकते हैं कि सैलरी 15,000 थी और घट करके ये 6,429 रुपए 3 पैसे क्यों मिल रहे हैं, क्योंकि 20 दिन ये एब्सेंट हैं, तो फिर उसका तो प्रभाव पड़ेगा ही पड़ेगा, इसी वजह से ऐसे ही आया है, ठीक है। उम्मीद करता हूं बात समझ में आई होगी। एंटर एंटर करके एक्सेप्ट करा लीजिए। दोनों लोगों की पे स्लिप देखने के लिए पहले यहां से बाहर आएंगे और यहां पर आकर के आपको क्या करना है, एक बार डी प्रेस करना है, और डी प्रेस करके क्या करना है, स्टेटरी रिपोर्ट में जाना है। ये एक पेरोल रिपोर्ट है, स्टेटरी रिपोर्ट के नीचे पेरोल रिपोर्ट है, और यहां से आप पे स्लिप देख सकते हैं। जैसे अमन की पे स्लिप ये है, अल्ट पी कीजिएगा तो ये पे स्लिप भी आपको दिखाई पड़ेगी। आई बटन प्रेस कीजिए, देखिए ये अमन की पे स्लिप है, देख सकते हैं यहाँ पे कुछ इस तरीके से ये सैलरी बनी हुई है, ठीक है। इसी तरीके से अगर आपको रामू की पे स्लिप देखनी हो, सैलरी तो इनकी कट गई है, काफी हद तक कटी हुई है, अल्ट पी कीजिए, एंटर कीजिए, आई बटन प्रेस कीजिए, तो यहां पर आप देखेंगे कि इनकी सैलरी कटी हुई है और TDS भी कितना कटा हुआ है, 750 रुपए कटा हुआ है। देख सकते हैं यहाँ पे TDS भी कटा हुआ है। सैलरी तो 20 ही दिन की मिलेगी ना, 10 ही दिन की मिलेगी, 20 दिन तो एब्सेंट रहे। और अमन के कंडीशन में क्या होगा, अमन के केस में तो यहां पर अमन की सैलरी आप देखेंगे तो इसमें भी जो है टीडीएस कटा हुआ है। कितना कटा हुआ है आप देख सकते हैं, यहाँ पे 2500 टीडीएस कटा हुआ है। यहाँ पे देखिए ये 2500 टीडीएस कटा हुआ है, लेकिन इनका जो है एब्सेंट कम है तो उसके हिसाब से सैलरी इनको ज्यादा मिली और सैलरी भी इनकी ज्यादा है, that's why यहां पर ये आपको शो हो रहा है। उम्मीद करता हूं कि पूरी वीडियो आपको समझ में आई होगी। अगर इसी तरह की वीडियोस की आपको जरूरत है तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए keep watching. Thank you for watching this video.